नमस्कार मेरा नाम विकास मनहास है और आज इस 72nd Independence Day पे मुझे एक बर फिर आप सबसे बात करने के एक अपरचुंटी मिल रही है तो सबसे पहले तो मैं आप सब को अपने भारत वर्ष के सभी लोगों को सवतंतरता दिवस की हर्दिक शुप कामनाई देता हूँ और मैं चाहूँगा कि जिस हर्ष उलास से आज हम ये दिवस मना रहे हैं आगे भी ये मनाते रहें लेकर आज इस मुखे पे मैं कुछ अतीद के पन्नों में आपको लेके जाना चाहूँगा जिसके कारण आज हम सब लोड एस्पेशली जो हमारी रियासत है जमू और किश्मीर जहां पे भी ये इंडिपेंडेंस डे मनाया जा रहा है मैं लगभग आपको दो सो साल पीछे लेके जाना चाहूँगा अरौंड टू सेंचरी अगो 1820 की ये बात है जब महराजा रंजीत सिंग जो लहोर दरबार के राजा थे उन्होंने गुलाब सिंग को जमू का जागीरदार बनाया और इस जागीर को मैनेज करने के लिए उन्होंने गुलाब सिंग को एक छोटी सी आर्मी रेज करके उसको मेंटेंग करने का उन्होंने एक वो उनको एक इजाज़त दी तो अकॉर्डिंगली उस वक्त 1820 में जागीरदार गुलाब सिंग्जी ने एक छोटी सी आर्मी को प्यार किया उसको रेज किया वो आर्मी आगे चलके जमुएन किश्मीर स्केट फोर्सिस के नाम से जानी गई और आजादी के बाद जब हिंदोस्तान में जमुएन किश्मीर का विले हुआ तो जमुएन किश्मीर स्केट फोर्सिस जब हरते सेना में आके मिली तो एड प्रेजन्ट हम उसे जमुएन किश्मीर राइफल्स या जैक रिफ के नाम से जानते हैं थोड़ा मैं और अगर इस चीज को और मैं आगे लेके चलू 1821 में इसी फोज ने किश्तवार की जो प्रोविंस थी उसको कैप्चर किया 1822 में इसी प्रोविंस ने रजोरी के जो राजा थे उनको हरा के रजोरी को जमुए जमु के उस किंडम में शामिल किया गया और जमु के लगबग 30 किलमेटर दोरी पे अखनूर यगा है जहां पे जियो पोटा पे वो जागीरदार गुलाब सिंग्जी को जमु का राजा निक्त करते हैं जिस दिन से फिर वो राजा गुलाब सिंग्जी कहे जाने लगे उसके लगबग एक साल के बाद 1823 में राजा गुलाब सिंग्जी जो वो जुरावर सिंग्जी हैं जो उस वक्त तक रियासी किला में किलेदार थे उनको किष्टवार का गुर्नर बनाते हैं और उन्हें वहाँ पे बेचते हैं किष्टवार में लगबग कुछ सालों के बाद जुरावर सिंग्जी क्या करते हैं लगबग की तरफ अपना रुफ करते हैं उस वक्त लगबग एक अलग से रियास्त थी जो हमारे साथ नहीं और वहाँ की चड़ाई करने के लिए दस हजार जोगरों की एक स्ट्रॉंग फोर्स तैयार करके वो लगबग 1834 के आसपास लगबग की और वाया जंसकार जाके चड़ाई करते हैं और कुछ महिनों के संघर्ष के बाद लगबग को हमारे जम्मू की जो ये प्रोविंस थी जो ये रियासत थी इसमें वो जोड लेते हैं तो अगर आज के दिन अगर आज सुबा जंसकार में कारगिल में नुबरा में लदाख में और बाकी बाकी प्रांतों पे अगर आज सुखतंतरता दिवस बनाया जा रहा है तो ये उन दस हजार शूर वीरों के कारण जुराव सिंग लदाख लेके गए थे ये लदाख फते करने के बात उन्होंने बाद में इन दस हजार लोगों को प्रॉपरली एक यूनिट की फॉरम में उन्होंने इसको एक बटैलियन रेज की जिसका उन्होंने उस वक्त नाम फते शिवजी रखा था और आज की बात अगर मैं कर और पल्टन नहीं है वो जुरावर सिंग की वो पल्टन है जिनने लदाख कैपचर किया ठाव फर बाद में इसी पल्टन ने गिलगिट को भी कैपचर किया बल्टिस्तान को भी कैपचर किया और वो लासा किबत तक चले गे ये आजादी के दूरां थोड़ा दूर भागय क आपका बात है कि कुछ कारणों वस्ट जो हम सब लोग जांते हैं जिनके बारे में हम किसी और दिन बात करेंगे कि हम ठिब्बत हमने ये गिलगिट और बल्टिस्तान को हम खो बैठे लेकakah ही अगर दोग्राओं की वो पहली वालि जो जिनरेशन थी अगर वो गलگिट और बल प्रिटिस्तान में तरंगा लराया जाएगा तो जब हम आजाद हुए उनीस सो संतालीस में जब हम आजाद हुए उस वक्त फिर कुछ सियासी लोगों ने अपनी सियासत के चलते इतनी बहादुर फोज जमुएन किश्मीर स्टेट फोर्सिस को उन्होंने डिस्बैन करने का फ एज इटिस नहीं लिया गया था और जब वो भारते सेना में शामिल हुई तो वो जमुएन किश्मीर राइफल्स के नाम से शामिल हुई आगे चलके 1962 की चीन युद हो 1965 या 1978 का भारत पाक युद हो जमुएन किश्मीर राइफल्स में उनके बहुत बर चड़के हिसा लिया जो हमारी सबसे आखिरी लड़ाई थी जो हमने कार्गिल के युद में लड़ी आ है 1999 की मैं बात कर रहा हूँ उसमें भी जमुएन किश्मीर राइफल्स का अगर मैं कहूं तो बहुत भी एहम रोल था और उस लड़ाई में जमुएन किश्मीर राइफल्स की जो 13 बटैलें थी जो लड़ी थी उन्होंने तो एक इतिहास ही रच दिया जब उनको एक ही युद में दो परंवीर चकर दिये गे जो इससे पहले या इसके बाद भारते सैना के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ मैं बात कर रहा हूँ कैपटन विकरम बत्रा की और राइफल मैं संजे कुमार की जो 13 जैक रिफ के हिस्सा थे और जिनको 1999 के कारगिल यूद में भारत के सरवोच जो गैलेंटरी आवार्ड है परंवीर चकर उससे समानित किया गया था तो अगर मैं यह मैं सब आपको इसलिए सुना रहा हूँ कि आज हम जमू के लोग के बार यह थोड़ा सा डोगरा बोलने में थोड़ा हिस्ट के चाते हैं हम थोड़ी यह वो बाते करते हैं तो अगर मैं डोगरों की जो हिस्टरी मैंने जो अभी थोड़ी सी आपको कि जो आर्मी थी मैंने उसकी बात की जमुएन किश्मीर एक बड़ी छोटी सी रियासत है लेकर आज भारत की पांच यूनिट्स हैं जिनके ट्रूप्स की जो भरती है वो जमुएन किश्मीर मेंजली दोगरा रीजन से होती है मैं उन यूनिट्स के नाम बताके इस आज की वा की बात करूंगा जिसमें बहुत ज़्यदा हमारा ट्रूप्स का इसा किश्मीर रिजन से आता है तीसरी चोती जो हमारी पल्टन है जो भी एक बहुत ज़्यदा बहादूर है मैं लदाख स्कोड्स की बात करूंगा जिसमें प्री डॉमिनिटली लदाख रीजन के लोग उस विए डिसमें ज़ीजन से ही रिक्रूट होता है तो आज मुझे लगता है कि आज मैं अपनी बात यहीं तक ही अपके साथ रखता हूं फिर किसी और दिन किसी और बात या कहनी के साथ आपके साथ हinizi आँगा तो मैं एक बार झार फिर आपnınवा कि आप को आप szтовतंतरता अगर लदाक में मना रहे हैं किस्तवार में मना रहे हैं रजोरी में मना रहे हैं वो कही है जमोरी कॶ्मीर्ड, जुरावर राईफल्स राईफल्स ह्या घुलब सिंग जी भी कारणी बना रहे हैं वो हमें वह чистiendo